Hello students, good morning, good morning everyone. कैसे हो सब? कैसे हो बेटा? Welcome to IFAS। तो आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं Animal Development, और Animal Development में भी आज हम स्टार्ट करेंगे फर्टिलाइजेशन। ठीक है, तो आप फर्टिलाइजेशन से क्या समझते हो, कुछ बता सकते हो फर्टिलाइजेशन के बारे में? बोलो बेटा, क्या आप बता सकते हैं फर्टिलाइजेशन क्या होता है? अब हम पढ़ेंगे फर्टिलाइजेशन, क्योंकि हमें Animal Development पढ़ना पढ़ना है तो उससे पहले हमें ये सब पता होना चाहिए, फर्टिलाइजेशन के बारे में थोड़ा सा पता होना चाहिए। आपने रिप्रोडक्टिव सिस्टम यदि पढ़ा होगा तो शायद थोड़ा बहुत आपको आता भी होगा। तो आज हम ये स्टार्ट करने जा रहे हैं। अब फर्टिलाइजेशन के लिए, फर्टिलाइजेशन का मतलब क्या है? Simply fusion of egg and sperm plasma membrane. हमें फ्यूज करना है और उसके बाद हमें क्या बनेगा? जाइगोट मिलेगा। ठीक है, हमें इतना पता है। अब हम आगे चलते हैं। अब इसके लिए फर्टिलाइजेशन के लिए हमने इसे डिवाइड किया है फाइव स्टेप्स में। सबसे पहले क्या ज़रूरी है? रिकॉग्निशन। सबसे पहले क्या ज़रूरी है? रिकॉग्निशन। रिकॉग्निशन का मतलब है जैसे कि मेरा जो मेराइन ऑर्गेनिज्म होते हैं, हम यहाँ पे पढ़ेंगे दो तरह के fertilization, external fertilization as well as internal fertilization. External and second is internal. तो अब एक्सटर्नल में हम जो एग्जाम्पल लेके पढ़ेंगे बेटा, वो पढ़ेंगे हम सी अर्चिन। मेनली जो हमारा फोकस रहेगा वो किस पे रहेगा? सी अर्चिन पे। और इंटरनल तो हम मैमल्स को लेके चलेंगे। ठीक है, तो अब हमें पता है एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन के केस में एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन किसमें होता है? एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन जो होता है वो मेराइन ऑर्गेनिज्म में होता है, हमें ये सब पता है। अब मेराइन ऑर्गेनिज्म में जब हो रहा है, हमें पता है सी के अंदर कितनी सारे अलग अलग स्पीशीज़ हैं जिनके एग्स या फिर जिनके स्पर्म्स जो हैं वहाँ पे प्रेजेंट होते हैं। तो अब हमें कैसे पता चलेगा, उस स्पर्म को कैसे पता लगेगा कि वो एग जो हमें मतलब क्या बेटा? Aquatic animal, we can say aquatic animal या फिर we can say marine organism. किसी भी एक्वेटिक के अंदर दोनों ही आ जाएंगे बेटा, मेराइन भी आ जाएंगे और फ्रेश वाटर ऑर्गेनिज्म भी आ जाएंगे। तो यहाँ पे जब हम बात करेंगे, अब हम यदि सी अर्चिन है, sea urchin is a marine organism, इसीलिए हम मेराइन को लेके चल रहे हैं बेटा। हेलो बेटा, सब कैसे हो? गुड आफ्टरनून बेटा। चलो आगे हम चलते हैं। अब मेराइन के अंदर, सी के अंदर क्या होगा, डिफरेंट स्पीशीज के एग्स भी होंगे और स्पर्म भी होंगे। अब जब स्पर्म रिलीज हुए हैं तो स्पर्म को कैसे पता होगा कि वो जिस एग के साथ फर्टिलाइजेशन करने वाला है वो स्पर्म उसी की स्पीशीज का है या फिर डिफरेंट स्पीशीज का है। गुड आफ्टरनून बेटा, गुड आफ्टरनून, सब कैसे हो? गुड आफ्टरनून बेटा। तो चलो स्टार्ट करें। इंटरेस्टेड हो इस टॉपिक में सब? सबको ये टॉपिक कैसा लगता है? ह्यूमन फिजियोलॉजी कैसी लगती है? ओके बेटा, तो हम स्टार्ट करते हैं। तो अब हमें सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहला स्टेप क्या है, रिकॉग्निशन। रिकॉग्निशन का मतलब है कि उस स्पीशीज को जिसके वो स्पर्म रिलीज हो रहे हैं उसको पहले पता होना चाहिए कि जो एग है वो सेम स्पीशीज का है जिसके साथ वो फर्टिलाइजेशन करने वाला है, या फिर आ, हमारा मतलब डिफरेंट स्पीशीज का है। यदि डिफरेंट स्पीशीज का फर्टिलाइज करेगा तो क्या वो सर्वाइव कर पाएगा, उसमें डेवलपमेंट हो पाएगा कि नहीं? डेवलपमेंट ही नहीं होगा। तो इसीलिए सबसे पहले हम फर्स्ट स्टेप क्या पढ़ते हैं, रिकॉग्निशन, जिसमें स्पीशीज को रिकॉग्नाइज, मतलब एग्स और स्पर्म्स जो होंगे वो सेम, यस बेटा यस, तो वो सेम स्पीशीज के होने चाहिए। तो उसके लिए सबसे पहले क्या जरूरी है, recognition. Now next step is, जैसे ही स्पर्म गेट्स एक्टिवेटेड, इसका मतलब है कि जैसे ही आपका स्पर्म ने रिकॉग्नाइज कर लिया कि उसे जो एग मिला वो सेम स्पीशीज का है, तो क्या होगा, तो स्पर्म एक्टिवेट हो जाएगा। अब वो from Nepal and love your lecture, thank you बेटा। चलो, तो यहाँ पे स्पर्म क्या हो जाएगा आपका, एक्टिवेट हो जाएगा जैसे ही उसको सेम स्पीशीज का एग मिल गया, ठीक है। Next step is fusion of sperm and egg plasma membrane. अब दोनों एक ही स्पीशीज के हैं, ठीक है, एक्टिवेट भी हो गया स्पर्म, तो अब क्या होगा, दोनों का क्या होगा, फ्यूजन होगा, दोनों की मेम्ब्रेन का फ्यूजन होगा, उसके बाद ही फर्दर फर्टिलाइजेशन मतलब जो आपका जाइगोट बनेगा वो उसके बाद ही बनेगा फर्दर, ठीक है। तो ये हो गया। अब जब फ्यूजन होगा बेटा, जैसे ही एक स्पर्म एग के अंदर एंट्री कर ली, स्पर्म एंटर कर गया एग के अंदर, तो क्या होगा, अब और बाकी स्पर्म्स भी तो होंगे आसपास, तो हमें उनकी एंट्री को ब्लॉक करना है, ठीक है। हमें क्या करना है, उनकी एंट्री को, जो फर्दर और एडिशनल स्पर्म्स हैं, अब हमें उनकी एंट्री को क्या करना है बेटा, ब्लॉक करना है। तो उस टर्म को, हेलो बेटा, गुड इवनिंग बेटा, तो हमें क्या करना है कि उन एडिशनल स्पर्म्स को हमें क्या करना है, ब्लॉक करना है, उनकी एंट्री को ब्लॉक करना है। तो उसे हम क्या बोलते हैं बेटा, पॉलीस्पर्मी, ठीक है, उसे हम क्या बोलते हैं, polyspermy. When additional sperms also try to enter into the egg, ठीक है। Now the next step is egg metabolism activated and stimulated to start development. अब क्या होगा, जैसे ही पॉलीस्पर्मी ब्लॉक हो गई, अब और स्पर्म एंटर नहीं कर सकते, तो क्या होगा, एग का मेटाबॉलिज्म, एग अब एक्टिवेट हो गया, अपना काम जो अब एग के अंदर होना है, जब फ्यूजन हो गया स्पर्म और एग का प्लाज्मा मेम्ब्रेन फ्यूज हो गई और साथ में जो एडिशनल स्पर्म्स थे वो भी हट गए, तो अब क्या होगा, जो फर्दर डेवलपमेंट है बेटा वो स्टार्ट होगा एग के अंदर। फर्दर कहाँ पे होगा, जब एग के अंदर ही फ्यूज किया है ना स्पर्म के हेड ने, तो फर्दर जो डेवलपमेंट होगा वो कहाँ पे होगा आपका, कहाँ पे होगा बेटा, एग के अंदर। तो एग एक्टिवेट हो गया। अब नेक्स्ट है fusion of egg and sperm nuclei. तो जब डेवलपमेंट स्टार्ट हो गया तो लास्ट स्टेप क्या होगा कि उनके दोनों के न्यूक्लियाई क्या हो जाएंगे, फ्यूज हो जाएंगे। क्या इतना क्लियर है सबको, इतना क्लियर है? चले आगे। Now come to the next slide. अब हम पढ़ेंगे रिकॉग्निशन, ठीक है। अब रिकॉग्निशन के लिए क्या होनी चाहिए बेटा, स्पेसिफिसिटी। क्या होना चाहिए, स्पेसिफिसिटी, मतलब वो जो आपके स्पर्म है वो सेम स्पीशीज के एग से ही फ्यूज करने चाहिए, ठीक है। लेकिन ये पॉसिबल कैसे है, कुछ तो होगा ना जो एग रिलीज कर रहा होगा, कुछ तो होगा जो एग रिलीज कर रहा होगा जो उस सेम स्पीशीज के स्पर्म को अट्रैक्ट करना कर रहा होगा, कुछ तो होना चाहिए। तो उसके लिए क्या है बेटा, यहाँ पे स्पेसिफिक रिकॉग्निशन मॉलिक्यूल्स होते हैं। वो मॉलिक्यूल्स क्या हैं आपके, एक है आपका सैप। सैप को हम बेटा क्या बोलते हैं, स्पर्म एक्टिवेटिंग पेप्टाइड।
और इस स्पर्म एक्टिवेटिंग पेप्टाइड का नाम क्या है बेटा? रिसेक्ट। क्या ये याद रहेगा आपको बेटा? तो ये जो है रिकॉग्निशन मॉलिक्यूल्स रिलीज होते हैं एग से, वो रिकॉग्निशन मॉलिक्यूल्स कौन से हैं, उन्हें क्या बोलते हैं हम? सैप, स्पर्म एक्टिवेटिंग पेप्टाइड, और उस पेप्टाइड का नाम क्या है? रिसेक्ट। क्या इतना क्लियर है? चलो, तो यहाँ पे क्या बोल रहे हो बेटा? कीमो अट्रैक्शन। यस बेटा, इस प्रोसेस को हम कीमो अट्रैक्शन भी बोलते हैं। तो इस प्रोसेस में कीमो अट्रैक्शन, अट्रैक्शन कब होगा? जब एग्स रिलीज कर रहे हैं कुछ केमिकल्स जो आपको, हाँ थोड़ा केमिस्ट्री फिजिक्स का करा रही थी बेटा, मैं कब केमिस्ट्री फिजिक्स का करा रही थी? चलो, तो यहाँ पे क्या है, ये रिकॉग्निशन मॉलिक्यूल्स हैं, इनकी वजह से क्या होगा, स्पर्म की जब ये रिलीज होंगे, रिसेक्ट रिलीज किया एग ने, तो उसकी वजह से बेटा क्या होगा, स्पर्म की मोटिलिटी बढ़ जाएगी। क्या होगा, स्पर्म की मोटिलिटी क्या हो जाएगी बेटा, बढ़ जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। अब ये स्पर्म मोटिलिटी कैसे इंक्रीज हुई बेटा? जब स्पर्म्स सी अर्चिन के अंदर रहते हैं तो क्या होता है, सी अर्चिन के अंदर उसकी पीएच लो होती है। क्या होती है? पीएच लो होती है, जिसकी वजह से वो मूवमेंट नहीं कर पाते। बेटा आई एम फाइन मनीषा। हाँ, तो स्पर्म मोटिलिटी कम होती है, मतलब ऑलमोस्ट निल होती है। किस वजह से? ड्यू टू लो पीएच। लेकिन जैसे ही वो, आ, किसके अंदर गए, सी में एंटर किए स्पर्म, जैसे ही सी अर्चिन ने रिलीज किए समुद्र में, तो क्या होगा, पानी में रिलीज किए, क्या हुआ बेटा कार्तिकेय? हाँ, तो पीएच जैसे ही, अब क्या होगा, जैसे ही सी में अंदर गए तो उसकी वजह से क्या होगा बेटा, अब हमें पता है सी में क्या होता है, सॉल्ट की कंसंट्रेशन ज्यादा होती है, ये तो सबको पता होगा। तो जब सॉल्ट की कंसंट्रेशन ज्यादा है, सॉल्ट की कंसंट्रेशन का मतलब क्या है, यहाँ पे सोडियम आयन ज्यादा है। सॉल्ट में हम मेनली क्या लेके चलते हैं बेटा, सोडियम आयन। तो क्या होगा, अब हमें पता है, क्या हुआ बेटा, सबको इतनी हंसी आ रही है, बोलो हम भी हंस लेंगे। Ma'am please use other colour. Okay बेटा।
चलो तो बेटा क्या होगा सी में, क्योंकि सॉल्ट की कंसंट्रेशन क्या है बेटा, आई एम फाइन, सॉल्ट की कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा है, मतलब सोडियम आयन ज़्यादा है। अब सोडियम आयन ज़्यादा है, अब सी अर्चिन के अंदर सोडियम आयन क्या है, कम है, तो क्या होगा, डिफ्यूजन होगा। ये जो सोडियम आयन है ये किसके अंदर एंटर करेंगे, बोलो, ये सोडियम आयन क्या करेंगे, उस स्पर्म के अंदर एंटर करेंगे और उसकी वजह से क्या होगी, उसकी पीएच बढ़ जाएगी और पीएच इंक्रीज होने से क्या होगा, आपकी स्पर्म मोटिलिटी बढ़ जाएगी। क्या इतनी बात क्लियर है बेटा? ठीक है, स्पर्म मोटिलिटी क्या हो गई, इंक्रीज हो गई। तो हमने अब रिकॉग्निशन की बात कर ली। अब जब स्पर्म मोटिलिटी, मैम आप animal development टॉपिक कंप्लीट करवाएंगे? हाँ बेटा मैं कंप्लीट करवाऊंगी, फाइव डेज में कंप्लीट होगा, ये सेम टाइम पे होगा। ओके चलो, तो यहाँ पे क्या है, अब सेकेंड स्टेप क्या होगा, एक्रोसोमल रिएक्शन। अब क्या होगा बेटा, इट्स ओके बेटा, मैंने आपका मैसेज नहीं देखा था इसीलिए थोड़ा लेट हुआ। हम्म, तो एक्रोसोमल अब क्या होगा बेटा, जैसे ही स्पर्म मोटिलिटी बढ़ी, मतलब क्या हुआ कि स्पर्म अब एक्टिव हो गया। अब एक्टिव हो गया तो अब सेकंड स्टेप क्या है इसका, एक्रोसोमल रिएक्शन। क्या है next step, acrosomal reaction. Acrosomal reaction का मतलब क्या है बेटा, जैसे ही फ्यूजन होगा एग का और सेल आपके स्पर्म की प्लाज्मा मेम्ब्रेन का। थैंक यू बेटा, थैंक यू। हाँ बेटा समझ, ये आपके CUET के लिए भी है, उसमें भी सेम यही आता है, ऑलमोस्ट यही पूछा जाता है, ठीक है। हाँ तो एक्रोसोमल रिएक्शन जो होती है बेटा, एक्रोसोमल रिएक्शन कब होती है, अब दोनों स्पर्म और एग प्लाज्मा मेम्ब्रेन उनकी पास में आ गई, तो अब क्या होगा, एक्रोसोम आपका जब स्पर्म एक्टिव हो गया तो स्पर्म एक्टिव होने से क्या होगा, आपकी एक्रोसोमल मेम्ब्रेन ब्रेक होगी। एक्रोसोमल मेम्ब्रेन ब्रेक होगी तो वहां से एक्रोसोमल एंजाइम्स रिलीज होंगे जो कि एग की जो मेम्ब्रेन है उनको डिग्रेड करना स्टार्ट करेंगे। क्या आपको इतनी बात समझ आई गई? आई इतनी बात?
ओ थैंक यू बेटा अक्षरा। हाँ, तो उसके बाद अभी हम डिटेल में नेक्स्ट डायग्राम पे ही चलते हैं। देखो ये आपको डायग्राम दिया हुआ है बेटा, थोड़ा सा ब्लर्ड है लेकिन ये आपको डायग्राम दिया हुआ है। ये स्पर्म है, ये स्पर्म में एक्रोसोमल मेम्ब्रेन है, ठीक है। अब बेटा स्पर्म की एक्रोसोमल मेम्ब्रेन के ऊपर क्या होता है, बाइंडिंग प्रोटीन्स प्रेजेंट होते हैं। क्या प्रेजेंट होते हैं? बाइंडिंग प्रोटीन्स प्रेजेंट होते हैं। और इस बाइंडिंग के रिसेप्टर किस पे प्रेजेंट होते हैं? Binding proteins on acrosomal membrane, ठीक है। और इसके रिसेप्टर जो होते हैं बाइंडिंग रिसेप्टर्स, वो कहाँ पे प्रेजेंट होंगे बताइए, वो कहाँ पे प्रेजेंट होंगे बाइंडिंग रिसेप्टर्स? कहाँ पे प्रेजेंट होंगे बाइंडिंग रिसेप्टर्स? वो होंगे आपके, वेरी गुड, एग के ऊपर, एग की मेम्ब्रेन के ऊपर बेटा, ठीक है। तो ये क्या होगा, जब बाइंडिंग बाइंडिंग रिसेप्टर्स से बाइंड करेगा तब जाके फ्यूजन आपका कंप्लीट होगा। तो उसके लिए अभी बहुत सारे स्टेप हैं। अब यहाँ पे ये आपको जो मॉलिक्यूल्स दिख रहे हैं, these are bindin and these are binding receptors that are present on plasma membrane of the egg. तो यहाँ पे क्या होगा, जैसे ही फ्यूजन स्टार्ट हुआ तो एक्रोसोमल मेम्ब्रेन टूटेगी, उससे एंजाइम्स रिलीज होंगे, वो एंजाइम्स क्या करेंगे, अब इस जेली कोट को डिग्रेड करेंगे। तो बेटा जो इसका एग होता है, इसके एग में, ये आपका एग है, इसके एग के बाहर ये जो मेम्ब्रेन है दैट इज वाइटलाइन मेम्ब्रेन, इसे हम बोलते हैं वाइटलाइन एनवेलप, ठीक है। और यहाँ पे इसके बाहर ये जो होता है ये होता है जेली कोट, ठीक है। तो हमें वाइटलाइन मेम्ब्रेन को ब्रेक करने के लिए पहले क्या करना पड़ेगा, जेली कोट को डिग्रेड करना पड़ेगा। तो अब जेली कोट को डिग्रेड करने के लिए क्या होगा, एक्रोसोम से एंजाइम्स रिलीज होंगे जो कि क्या करेंगे, इस जो ये जेली कोट मेम्ब्रेन है इसको डिग्रेड करेंगे। अब आप देख रहे हो यहाँ पे डिग्रेड हो गई है पूरी। जब डिग्रेड हो गई है तो यहाँ पे आपको ये जो बाइंडिंग रिसेप्टर प्रोटीन दिख रहे हैं ये किससे बाइंड हो गए, रिसेप्टर से। लेकिन इसको बाइंड होने के लिए वाइटलाइन मेम्ब्रेन तक पहुंचने के लिए पहले क्या होगा, एक्सटेंशन ऑफ एक्रोसोमल प्रोसेस। क्या होगा बेटा, एक्रोसोमल प्रोसेस बनेगा। अब वो जो एक्रोसोमल प्रोसेस बनेगा वो किससे बनता है, by the polymerization of actin filaments.
ठीक है बेटा, और ये स्टिमुलेट कैसे होगा, एक्रोसोमल प्रोसेस कैसे बनना शुरू होगा बेटा? एग के मेम्ब्रेन के ऊपर कुछ सल्फेट पॉलीसेक्राइड्स होते हैं। क्या होते हैं? सल्फेट पॉलीसेक्राइड्स होते हैं एग की मेम्ब्रेन के ऊपर, जो कि इस एक्रोसोमल रिएक्शन को क्या करते हैं, स्टिमुलेट करते हैं। तब एक्रोसोमल प्रोसेस क्या होगा आपका, एक्सटेंड होना स्टार्ट होगा। और एक्सटेंड कैसे होगा? By the polymerization of actin filaments. क्या अब तक जितना पढ़ा है वो क्लियर है बेटा? क्या सबको क्लियर है? चलो तो अब आगे चलते हैं। एक्सटेंशन हो गया हमारा एक्रोसोमल प्रोसेस का। जब एक्सटेंशन हो गया अब क्या होगा, फिर से इस डायग्राम पे हम आ गए। अब ये एक्सटेंशन से क्या होगा, ये किससे, वाइटलाइन एनवेलप से कांटेक्ट करेगी। अब वाइटलाइन एनवेलप पे क्या प्रेजेंट है, बाइंडिंग रिसेप्टर्स। अब वो बाइंडिंग रिसेप्टर्स जो हैं वो क्या करेंगे, कांटेक्ट करेंगे। अब ये जब बाइंडिंग रिसेप्टर्स कांटेक्ट करेंगे बेटा, दोनों का फ्यूजन होगा। बाइंडिंग बाइंडिंग रिसेप्टर से जब जुड़ेगा तो उस टाइम पे क्या होगा, इसका ये फर्टिलाइजेशन कोन बनना स्टार्ट होगा। क्या होगा बेटा, फर्टिलाइजेशन कोन बनना स्टार्ट होगा। जब ये फर्टिलाइजेशन कोन बनेगा तब जाके ये क्या होगा बेटा, दोनों का मेम्ब्रेन फ्यूज करेंगी। दोनों की मेम्ब्रेन क्या करेंगी, फ्यूज करेंगी, जब ये फर्टिलाइजेशन कोन आपका बनेगा। ठीक है, फर्टिलाइजेशन कोन बन गया, एक्रोसोमल एक्सटेंशन हो गया, बाइंडिंग बाइंडिंग रिसेप्टर से जुड़ गए। ठीक है, तो ये पूरी है आपकी एक्रोसोमल रिएक्शन। क्या आपको एक्रोसोमल रिएक्शन सबको समझ में आ गई बेटा? ये मेरे को आइडिया नहीं है कि सी इसका एग्जाम कब है, या आप नेट पे चेक कर लो या मैं कल के लेक्चर में आपको बता सकती हूँ। ठीक है, तो अब हम क्या करते हैं, अब हमने क्या पढ़ लिया बेटा, ये एक्रोसोमल रिएक्शन पढ़ ली, एक्सटेंशन भी हो गया, साथ में फर्टिलाइजेशन कोन भी बन गया। ठीक है, अब, अब हम नेक्स्ट क्या है, ये बेटा हमने अभी पढ़ा सी अर्चिन का। तो सी अर्चिन को हमने कंपेयर किया है किसके साथ, मैमल्स के साथ कंपेयर किया है। तो आप देख रहे हो सी अर्चिन में क्या हो रहा है कि पहले ये जो जेलीकोट मेम्ब्रेन है ये डिग्रेड हो रही है, फिर एक्रोसोमल रिएक्शन के थ्रू क्या हो रहा है, ये वाइटलाइन एनवेलप से कांटेक्ट करेगा, और वाइटलाइन एनवेलप से कांटेक्ट करने के बाद क्या होगा, आपका फर्टिलाइजेशन कौन बनेगा। यहाँ पे ये सब हो रहा है।
What is the significance of fertilization cone? बेटा फर्टिलाइजेशन कोन इसीलिए जिससे कि फ्यूजन इजीली से इजीली हो जाए, जो और बाकी स्पर्म अभी एंटर करेंगे वो बाकी और एंटर ना करें, उसके लिए फर्टिलाइजेशन कोन की जरूरत होती है। फर्टिलाइजेशन कोन का मतलब कुछ नहीं है यहाँ पे बेटा, क्या विजिबल नहीं है प्रॉपरली साधना? ठीक है, तो फर्टिलाइजेशन कोन बस एक छोटा सा क्या है, एक्सटेंशन है, थोड़ा सा एक्सटेंशन है जिसकी वजह से वो दोनों इजीली फ्यूज कर जाएंगे। <laughs> Just like VIP entry. Thank you बेटा, थैंक यू। जब एक्सप्लेनेशन अच्छा लग रहा है तो नेक्स्ट की फोर लेक्चर्स में भी सब होने चाहिए, और जितना हो सके उतना शेयर करो। हाँ, तो अब क्या है बेटा, अब सी अर्चिन के अंदर आपको समझ में आ गया। अब हम देखते हैं बेटा कौन सी वाली, ये वाली फिगर तो मेरे ख्याल से क्लियर है, इससे पहले थोड़ी सी ब्लर्ड थी। हाँ तो ओके बेटा, हाँ तो अब मैमल्स के अंदर हम किसका पढ़ रहे हैं बेटा, माउस का पढ़ रहे हैं। अब हमें पता है कि माउस की जो आ, माउस का जो एग होता है उसमें कौन कौन सी मेम्ब्रेन होती है। ये आपका एग है, उसके बाहर कौन सी मेम्ब्रेन होगी, जोना पेल्यूसिडा होगी। बेटा हम बस मेन मेम्ब्रेन की बात कर रहे हैं जिन्हें हमें ब्रेक करना है, और किसी मेम्ब्रेन को हम नहीं कंसिडर कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे आपकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन भी होगी एग की, ठीक है। उसके बाद क्या होगा, सबसे बाहर जो होगी वो क्या होगी बेटा, सबसे बाहर जो मेम्ब्रेन होगी वो कौन सी होगी आपकी, क्यूमुलस लेयर, ठीक है। ये आपका मैमल के एग की लेयर्स है। अब इसमें क्या है बेटा, यहाँ पे एक्रोसोम रिएक्शन, जैसे ही स्पर्म एंटर की, इंसेमिनेशन का मतलब क्या होता है, when sperm enter into the female genital tract then that process is known as insemination, we know that. तो इंसेमिनेशन में बेटा क्या होगा कि जैसे ही स्पर्म एंटर करेंगे फीमेल जेनाइटल ट्रैक्ट के अंदर तो वो एक्टिव हो जाएंगे। उनके लिए किसी एक्रोसोमल रिएक्शन की या फिर कोई, हाँ बेटा कोरोना रेडिएटा भी होती है, लेकिन उसके लिए एंजाइम्स वो इजीली अंदर पेनिट्रेट कर जाता है। मेन होता है जोना पेल्यूसिडा को पेनिट्रेट करना, जो स्पीशीज स्पेसिफिक लेयर है, हम बस उसी की बात कर रहे हैं बेटा यहाँ पे, ठीक है बेटा। बोलिए।
कोरोना रेडिएटा की जस्ट जोना पेल्यूसिडा से बाहर होगी ना, तो वो जो लेयर है, वो जो लेयर है वो क्यूमुलस लेयर में ही हम काउंट कर लेते हैं, उसको डिग्रेड करने के लिए किसी स्पेशल एंजाइम की जरूरत नहीं होती है। हाँ, तो नेक्स्ट क्या है कि यहाँ पे कोई एज सच एक्रोसोमल रिएक्शन नहीं हो रही है। जैसे कि हमें इसमें क्या चाहिए था, स्पीशीज स्पेसिफिक रिकॉग्निशन मॉलिक्यूल चाहिए थे। जब वो रिकॉग्नाइज करेंगे तब जाके क्या होगा, दोनों का क्या होगा, एक्रोसोमल रिएक्शन होगी, और जब एक्रोसोमल रिएक्शन होगी तब जाके उनका फ्यूजन होगा। लेकिन मैमल्स के अंदर ऐसा नहीं होता। मैमल्स के अंदर क्या होता है कि जैसे ही स्पर्म अंदर एंटर करेंगे तो वो एक्टिवेट हो जाएँगे और जाके किससे बाइंड करेंगे, जोना पेल्यूसिडा लेयर से। जब वो जोना पेल्यूसिडा लेयर से बाइंड करेंगे तब जाके आपकी एक्रोसोमल रिएक्शन होगी और फिर फर्दर प्रोसेस होगा। क्या आपको दोनों का डिफरेंस समझ में आ गया? क्योंकि बेटा मैमल्स के अंदर इंटरनल फर्टिलाइजेशन होता है, इंटरनल में स्पीशीज स्पेसिफिक रिकॉग्निशन मॉलिक्यूल्स की किसी की जरूरत नहीं होती, तो इसीलिए क्या होगा, मैम पीडीएफ इसकी मिल सकती है क्या? हाँ बेटा मैं शेयर कर दूंगी। चलो, तो अब हम नेक्स्ट क्या करते हैं, नेक्स्ट हम पढ़ते हैं पॉलीस्पर्मी। अब दोनों का ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन क्या हो गई, फ्यूज हो गई। अब हमें क्या करना है, जो एडिशनल स्पर्म्स हैं उनकी एंट्री को रोकना है, ठीक है बेटा। तो उन एडिशनल स्पर्म्स की एंट्री को हम कैसे रोकेंगे और एग को एक्टिवेट कैसे करेंगे, तो उसे रोकने के लिए बेटा दो प्रोसेस होते हैं ब्लॉक, एक फास्ट ब्लॉक और एक स्लो ब्लॉक। अब हम सबसे पहले किसे पढ़ेंगे, फास्ट ब्लॉक के बारे में कि फास्ट ब्लॉक क्या होता है। तो बेटा जो फास्ट ब्लॉक होता है ऑब्वियसली नाम से पता लग रहा है बहुत जल्दी होगा, ठीक है। स्लो ब्लॉक में टाइम लगेगा। तो जो फास्ट ब्लॉक होता है आपका, ये विद इन सेकेंड्स हो जाता है। ये प्रोसेस कब कितने टाइम में हो जाता है, विद इन सेकेंड्स हो जाता है। लेकिन जो आपका स्लो ब्लॉक है वो सेवरल मिनट्स लेता है, ठीक है। तो अभी हम जब सी अर्चिन की बात कर रहे हैं तो हम टेलीग्राम पे ma'am please I have joined, okay बेटा मैं शेयर कर दूंगी, एक बार मेरे को आप पिन कर सकते हो तो कर देना प्लीज। चलो, तो यहाँ पे फास्ट ब्लॉक हो गया, स्लो ब्लॉक हो गया। अब फास्ट ब्लॉक कैसे होता है हम डिटेल में पढ़ते हैं।
हाँ, अब फास्ट ब्लॉक में क्या होता है बेटा? फास्ट ब्लॉक में क्या होगा, जैसे ही स्पर्म आपके किसके अंदर एंटर करेंगे, सी के अंदर एंटर करेंगे। जैसे ही स्पर्म सी के अंदर एंटर करेंगे तो क्या होगा, अब सी के अंदर सोडियम की कंसंट्रेशन ज्यादा है, ज्यादा है कि नहीं है? अब जब सोडियम की कंसंट्रेशन किसमें ज्यादा है, सी में ज्यादा है, तो वो किसके अंदर एंटर करेगा बेटा, स्पर्म के अंदर एंटर करेंगे सोडियम। अब जैसे ही सोडियम स्पर्म के अंदर एंटर करेंगे तो उसकी वजह से क्या होगा, उसकी वजह से क्या होगा बेटा, मेम्ब्रेन पोटेंशियल चेंज होगी, मेम्ब्रेन पोटेंशियल चेंज होगी। मेम्ब्रेन पोटेंशियल कैसे होगी, जब अंदर सोडियम आयन एंटर करेंगे तो क्या होगा मेम्ब्रेन का बेटा, डीपोलराइजेशन। तो डीपोलराइजेशन जब होगा तो रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल बेटा कितनी होती है, रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल कितनी होती है, क्या किसी को पता है बेटा? रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल होती है आपकी माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट, और जब डीपोलराइजेशन हो जाएगा तो ये कितनी हो जाएगी बेटा, थर्टी मिली वोल्ट प्लस थर्टी। तो क्योंकि ये चेंज हो रही है, इसकी मेम्ब्रेन पोटेंशियल चेंज हो रही है। यस बेटा शिवराज, कार्तिकेय, साधना बेटा नेगेटिव में होती है माइनस सेवेंटी, ठीक है। हाँ, तो माइनस सेवेंटी से क्या हो गई, प्लस थर्टी हो गई। अब जैसे ही इसकी मेम्ब्रेन पोटेंशियल चेंज होगी तो ये बाइंडिंग रिसेप्टर से बाइंड नहीं कर पाएंगे, ये sperms binding receptor, good afternoon बेटा, गुड आफ्टरनून। तो ये क्या होगा, बाइंडिंग रिसेप्टर से बाइंड नहीं कर पाएंगे, ठीक है। जब बाइंडिंग रिसेप्टर से ये नहीं बाइंड कर पाएंगे तो क्या होगा, सारे स्पर्म जो ऐड होने वाले हैं वो सब हट जाएंगे। तो इस तरह फास्ट ब्लॉक होता है। क्या आपको फास्ट ब्लॉक क्लियर है? क्या सबको फास्ट ब्लॉक क्लियर है? जल्दी जल्दी बोलो। चलो अब हम आगे बढ़ते हैं स्लो ब्लॉक पे। तो बेटा स्लो ब्लॉक जो होगा वो क्या होगा, कैसे इनिशिएट होता है? पहले इनिशिएटर कौन होता है, कैल्शियम आयन।
इनिशिएटर कौन होता है? कैल्शियम आयन। शुरू कौन कर रहा है स्लो ब्लॉक को बेटा? कैल्शियम आयन, ठीक है। अब कैल्शियम आयन जैसे ही बेटा स्पर्म और एग दोनों की मेम्ब्रेन फ्यूज करेंगी, वैसे ही क्या होगा? कैल्शियम रिलीज होगा। कैल्शियम रिलीज होगा क्योंकि बेटा एग के अंदर भी तो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, तो क्या होगा? कैल्शियम आयन रिलीज होगा। अब जैसे ही कैल्शियम रिलीज होगा तो उससे क्या होगा बेटा? अब मैं आपको एक चीज बताने जा रही हूँ, ध्यान से सुनना। जैसे ये आपकी एग की प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, इसके बाहर कौन सी मेम्ब्रेन होती है आपकी? वाइटलाइन एनवेलप, और इसके बाहर क्या है? जेलीकोट। अब जेलीकोट तो डिग्रेड हो गया, तो वाइटलाइन से अटैच हो गया और हमारा स्पर्म यहां तक पहुंच चुका है। पहुंच चुका है बेटा, हमारा स्पर्म कहां तक पहुंच चुका है? प्लाज्मा मेम्ब्रेन तक पहुंच चुका है। अब जब ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन तक पहुंच चुका है, इस तरह ये फर्टिलाइजेशन कौन बनता है, तो यहाँ पे कुछ ग्रेन्यूल्स प्रेजेंट होते हैं जिसे हम क्या बोलते हैं? कॉर्टिकल ग्रेन्यूल्स। क्या बोलते हैं बेटा? कॉर्टिकल ग्रेन्यूल्स। नाम से ही पता लग रहा है, कॉर्टिकल का मतलब क्या है? कॉर्टेक्स रीजन में प्रेजेंट है, और कॉर्टेक्स रीजन क्या होता है? पेरिफेरी, ठीक है। हेलो बेटा, ये डायग्राम किस बुक से है? बेटा ये डायग्राम गिलबर्ट से है, वो शायद आपके पास बुक नहीं होगी, देख लेना। तो कॉर्टेक्स रीजन में प्रेजेंट होते हैं कॉर्टिकल ग्रेन्यूल्स। तो जैसे ही बेटा कैल्शियम रिलीज होगा फ्यूजन के बाद, तो क्या होगा? ये कॉर्टिकल ग्रेन्यूल्स क्या होंगे? रिलीज होंगे। ये एक्चुअली ग्रेन्यूल्स तो इसके अंदर होते हैं, इन्हें हम बोलते हैं कॉर्टिकल वेसिकल्स, नहीं तो कंफ्यूज हो जाओगे, इसीलिए बेटा बता रही हूं। वेसिकल्स के अंदर है कॉर्टिकल ग्रेन्यूल्स, ठीक है। तो कॉर्टिकल ग्रेन्यूल्स रिलीज होंगे और इस कॉर्टिकल वेसिकल के अंदर जिन्हें हम कॉर्टिकल ग्रेन्यूल्स बोलते हैं, ये क्या है बेटा? एंजाइम्स हैं। ये क्या है बेटा? एंजाइम्स है जो कि रिलीज हो रहे हैं। इतना समझ में आया?
नमस्ते बेटा, नमस्ते। हाँ, तो आपको इतना क्लियर है कि कॉर्टिकल ग्रेन्यूल्स से जो रिलीज होंगे, कॉर्टिकल वेसिकल से जो रिलीज होंगे वो क्या होंगे, एंजाइम्स रिलीज होंगे। और वो एंजाइम्स किस में इन्वॉल्व होंगे बेटा, आपका पॉलीस्पर्मी ब्लॉक करने में। ठीक है, आगे है। हाँ, तो अब ये पॉलीस्पर्मी कैसे ब्लॉक करेंगे, क्या-क्या चीजें हैं जो कि ब्लॉक कर रही हैं। क्या हुआ बेटा? हाँ, तो क्या-क्या चीजें हैं। अब जब कॉर्टिकल ग्रेन्यूल से कॉर्टिकल एंजाइम्स रिलीज हुए हैं तो उनमें किस-किस एंजाइम का क्या-क्या रोल है, कुछ एंजाइम्स के हम नाम देखेंगे। एक है बेटा कॉर्टिकल ग्रेन्यूल सीरीन प्रोटीएज, एक ये एंजाइम है। ये एंजाइम क्या करता है बेटा, ये एंजाइम क्या करता है आपका, जो भी बाइंडेड, अ, मतलब जो भी बाइंडिंग रिसेप्टर्स प्रेजेंट है एग के ऊपर उन्हें रिमूव कर देगा। क्या करेगा, क्लिप्स ऑफ बाइंडिंग रिसेप्टर्स। अब जब खुद सोचो, जब बाइंडिंग रिसेप्टर ही हट गए तो जो स्पर्म के ऊपर बाइंडिंग प्रोटीन प्रेजेंट है, क्या वो एंटर करेंगे, अ, क्या वो फ्यूज करने देंगे? फ्यूज होगा? फ्यूज ही नहीं हो पाएगा क्योंकि बाइंडिंग रिसेप्टर्स प्रेजेंट ही नहीं है। इन्होंने क्या किया, उन बाइंडिंग रिसेप्टर को क्लीव कर दिया। अब बेटा क्या होता है, अब इतना काम हो गया, अब क्या होगा आगे, म्यूकोपॉलीसेकेराइड्स भी इनके अंदर प्रेजेंट होते हैं कॉर्टिकल वेसिकल्स के अंदर, तो वो भी रिलीज होंगे। अब म्यूकोपॉलीसेकेराइड्स जो होते हैं बेटा, ये कैसे नेचर के होते हैं, विस्कस। कैसा फ्लूइड होता है, विस्कस नेचर का होता है। और विस्कस है तो क्या करेंगे ये, इसकी वजह से क्या होगी, वाटर की एंट्री होगी। और वाटर की एंट्री होगी तो क्या होगा, आपका जो स्पेस है प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बीच का और वाइटलाइन मेम्ब्रेन के बीच का, वो स्पेस इंक्रीज हो जाएगा। बेटा जैसे ये एग हो गई, ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन हो गई, और ये आपकी क्या हो गई बेटा, वाइटलाइन लेयर।
ठीक है, तो अब इन दोनों के बीच में बेटा क्या होते हैं, इन दोनों के बीच में दोनों ये क्या होते हैं, जुड़ी रहती हैं लेयर। एंकरिंग प्रोटीन्स प्रेजेंट होते हैं। ये क्या है, anchoring proteins, anchoring junction. Anchoring का मतलब क्या होता है, जो इन दोनों लेयर को जोड़ के रखते हैं, एंकरिंग जंक्शंस प्रेजेंट होते हैं। अब ये एंकरिंग जंक्शंस को पहले हमें कट करना पड़ेगा, तब जाके दोनों मेम्ब्रेन थोड़ी पास आएंगी। ठीक है, तो उस एंकरिंग जंक्शन को क्लीव भी कौन करता है, ये। ठीक है, एंकरिंग जंक्शंस टूट गए, ऊपर जो बाइंडिंग रिसेप्टर्स थे वो हट गए, तो उनकी वजह से क्या होगा, अब हमने क्या किया, म्यूकोपॉलीसेकेराइड की वजह से क्या हो रहा है, वाटर की एंट्री हो रही है। जब वाटर की एंट्री हो रही है तो क्या होगा, इन दोनों के बीच का स्पेस क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। जैसे ही हटेगा क्या होगा, इन दोनों के बीच का स्पेस क्या हो जाएगा, इंक्रीज। मैम गैमेटोजेनेसिस और टाइप ऑफ एग की क्लास आपने ली है क्या? नहीं बेटा, ये सब आप पढ़ोगे। टाइप्स ऑफ एग तो खैर मैं बता दूंगी आपको जब क्लीवेज पढ़ाऊंगी। इसमें आपका थर्ड डे क्लीवेज है, परसों शायद क्लीवेज है, तो जब मैं क्लीवेज बताऊंगी, बेटा नो किसके लिए बोल रहे हो आप सब, तो जब मैं क्लीवेज बताऊंगी तब आपको टाइप ऑफ एग बता दूंगी। और गैमेटोजेनेसिस जो आप पढ़ेंगे वो रिप्रोडक्टिव सिस्टम में पढ़ेंगे। ठीक है, जो सर एनिमल बायोलॉजी यूनिट ले रहे हैं वो सर आपको ये पढ़ाएंगे, प्लीज ले लीजिए मैम। चलो मैं बात करती हूँ, यदि मेरे को परमिशन मिल जाती है इसकी तो मैं आपकी ज़रूर ले लेती हूँ। ठीक है, सब चाहते हो गैमेटोजेनेसिस की क्लास? अच्छा बेटा मेरे को याद नहीं है फिर। हाँ, तो अब क्या है, वाटर की एंट्री हो गई। वाटर की एंट्री होने से दोनों के बीच का क्या बढ़ गया बेटा, दोनों के बीच का स्पेस बढ़ गया। ठीक है, ये काम हो गया। अब एक प्रोटीन होता है हाइलिन, ये क्या करता है, इस वाइटलाइन कोट को क्या करता है बेटा, वाइटलाइन एनवेलप को हार्ड कर देता है। ठीक है, जब ये हार्ड हो जाएगा तो इसकी वजह से जो भी स्पर्म इस पे बाइंड है, जो भी स्पर्म इस पे बाइंड है वो सारे हट जाएंगे। इसीलिए इस तरह स्लो ब्लॉक के थ्रू पॉलीस्पर्मी प्रिवेंट होती है। क्या आपको पॉलीस्पर्मी का टॉपिक समझ में आया अच्छे से, या कुछ समझ में नहीं आया तो आप मुझको बता सकते हैं, मैं आपको दोबारा बता सकती हूँ।
तो ये आपका बेटा एग्जाम डायग्राम है, थोड़ा सा ब्लर्ड है, कोऑपरेट करो। अब ये वाइटलाइन एनवेलप है, ठीक है। अब ये अंदर क्या है, ये आपकी बेटा एग की सेल मेम्ब्रेन है। अब ये अंदर क्या प्रेजेंट है, कॉर्टिकल ग्रेन्यूल्स। तो क्या होगा, जब दोनों का फ्यूजन होगा तो क्या होगा, ये कॉर्टिकल ग्रेन्यूल्स ब्रेक होंगे, ब्रेक हो गए। जब फ्यू ब्रेक हो गए तो इनके अंदर जो कॉर्टिकल एंजाइम्स थे वो क्या हो गया, बाहर रिलीज हो गए। अब मैंने आपको एक एंजाइम बताया CGSP, cortical granule serine protease. ये एंजाइम क्या कर रहा है आपका, जो इन दोनों के बीच का स्पेस है, जो इन दोनों को मेम्ब्रेन को जिसने जोड़ रखा है, किस किस को, आपकी एग की मेम्ब्रेन को, प्लाज्मा मेम्ब्रेन को और वाइटलाइन एनवेलप को जिसने बाइंड कर रखा है। बेटा मैथ्स है आपके पास, मैथ्स पढ़ा दूं, चलो। तो ये जो है कॉर्टिकल ग्रेन्यूल सीरीन प्रोटीएज, ये क्या कर रहा है, दोनों के बीच के जो एंकरिंग प्रोटीन्स है जिसने इनको जोड़ के रखा हुआ है उनको काट दिया। और जब उनको काट दिया तो म्यूकोपॉलीसेकेराइड्स की वजह से क्या हुआ, अंदर वाटर एंटर हो रहा है। तो आप क्या देख रहे हैं कि टाइम के साथ दोनों के बीच का स्पेस क्या हो रहा है बेटा, इंक्रीज होता जा रहा है। क्या आपको इतनी बात समझ में आई? तो मैंने आपको यहीं तक यही बताया कि इस तरह ये प्रोसेस स्लो ब्लॉक आपका होता है। हाँ, स्लो ब्लॉक। अब बेटा स्लो ब्लॉक के बाद क्या होगा, अब हमने पढ़ लिया स्लो ब्लॉक, हमने पढ़ लिया स्लो ब्लॉक। अब बेटा स्लो ब्लॉक के बाद क्या होगा, यहां पे होगा अब एग एक्टिवेशन। क्या होगा बेटा, एग एक्टिवेशन। अभी हमने क्या किया, पॉलीस्पर्मी हमने ब्लॉक कर दी। पॉलीस्प यस मैम, बहुत अच्छे से enhance our knowledge, thank you ma'am, thank you बेटा, थैंक यू बेटा। जितना हो सके लाइक करो, जितना हो सके शेयर करो, ठीक है, उससे मेरे और ज़्यादा लेक्चर्स आपके सामने आएंगे। हाँ, तो एग एक्टिवेशन में क्या होगा बेटा, एग एक्टिवेशन जब होगा, अब हमारे क्या हुआ, पॉलीस्पर्मी ब्लॉक हो गई। पॉलीस्पर्मी ब्लॉक होने से क्या हुआ, पॉलीस्पर्मी जैसे ही ब्लॉक हुई जैसे ही ब्लॉक हुई तो उसकी वजह से क्या हुआ, आपका एग एक्टिवेट हो गया, ठीक है। अब ये जो एग एक्टिवेट हुआ, अब इसके अंदर क्या-क्या मेटाबॉलिज्म मैंने आपको बताया था। अरे सनशाइन है, मतलब क्या कहना चाह रहे हो कार्तिकेय? मैम इतने अच्छे से पढ़ाओगे तो IIT JAM टॉप कर लेंगे। बेटा मैं यही चाहती हूँ कि मेरे जितने भी स्टूडेंट्स हैं सब अच्छी रैंक से क्वालिफाई करें। ओ सनशाइन कोई स्टूडेंट है, चलो हाँ, तो एग एक्टिवेट हो गया। मैंने आपको फर्स्ट स्लाइड में ही बताया था, क्या बताया था कि एग जो है वो जैसे ही दोनों का फ्यूजन हुआ, पॉलीस्पर्मी ब्लॉक हुई, वैसे ही एग मेटाबॉलिज्म एक्टिवेट हो जाएगा, एग का मेटाबॉलिज्म स्टार्ट हो जाएगा। एग मेटाबॉलिज्म स्टार्ट होने का मतलब क्या है बेटा, जो इसके अंदर रिएक्शंस हो रही हैं, अब जो फ्यूजन के लिए रिएक्शंस जरूरी हैं वो सब एक्टिवेट हो जाएंगी। अब वो कैसे होगी हम ये पढ़ते हैं बेटा। अब जो मैं टॉपिक, अब जो मैं पढ़ा रही हूँ वो बहुत ध्यान से पढ़ो, ठीक है, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बेटा। चलो तो अब क्या बता रही हूँ मैं, एग एक्टिवेशन में क्या होगा, हमें पता है जैसे ही दोनों का फ्यूजन हुआ, जैसे ही दोनों मेम्ब्रेन फ्यूज हुई बेटा, तो उस मेम्ब्रेन की वजह से क्या होगा, फ्यूजन की वजह से क्या होगा, ओके बेटा चलो, जैसे ही मेम्ब्रेन दोनों की फ्यूज हुई तो उससे क्या होगा बेटा, आपका पीएलसी एंजाइम एक्टिवेट होगा, ठीक है। ये पीएलसी की फुल फॉर्म क्या है आपकी, फॉस्फोलाइपेज सी। और ये फॉस्फोलाइपेज सी एंजाइम क्या करेगा, क्या किसी को आइडिया है क्या करता है ये? ये क्या करता है, PIP2 को IP3 प्लस डैग में कन्वर्ट करता है। क्या ये मॉलिक्यूल्स के नाम आपने कभी पढ़े हैं? क्या हो गया मैम, क्या क्या नाम ले आई, समझ में भी नहीं आ रहा, ये नाम याद भी नहीं रहेंगे। चलो मैं बताती हूँ। इसका नाम है बेटा फोस्फाटाइडल इनोसिटोल बाइफॉस्फेट। ये पीएलसी एंजाइम क्या करता है, इसको किस में कन्वर्ट करेगा बेटा? IP3। IP3 का नाम क्या है? इनोसिटोल ट्राइफॉस्फेट। और डैग का नाम क्या है आपका यहाँ? डाई एसाइल ग्लिसरॉल। अब ये क्या करेंगे, अब इसने PIP2 को IP3 और डैग में कन्वर्ट कर दिया। नो मैम, अच्छा सुने नहीं है कभी ये नाम, चलो अब सुन लो। हाँ, तो अब PIP2 को हमने किस में कन्वर्ट कर दिया बेटा? IP3 एंड डैग में। What is PIP2 here? Phosphatidyl inositol diphosphate. And what is यहाँ IP3 here? IP3 का मतलब क्या है? फोस्फेटाइडल। लिपिड्स में पढ़ा है, हाँ बेटा लिपिड्स में आप पढ़ते हो इनोसिटोल के बारे में, फोस्फेटाइडल इनोसिटोल भी होता है, फोस्फेटाइडल कोलिन, ये सब जब पढ़ते हो तब पढ़ते हो आप। हाँ, तो IP3 क्या है? इनोसिटोल ट्राइफॉस्फेट और डाइएसाइल ग्लिसरॉल इज DAG। ठीक है, अब हम आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन, जस्ट अ सेकेंड। चलो, तो यहाँ पे IP3 और डैग क्या करेगा, यहाँ से थोड़ा सा मैं खत्म कर देती हूँ।
चलो ये भी हम्म, अब हम आगे बढ़ते हैं। अब ये IP3 और डैग क्या करेगा? IP3 क्या करेगा बेटा? कैल्शियम चैनल्स ओपन कर देगा। क्या कर देगा? कैल्शियम चैनल्स ओपन कर देगा। अब बेटा कैल्शियम चैनल्स कहाँ पे होते हैं? अब एग के अंदर जो आपका क्या होगा, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होगा। एग के अंदर जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है या फिर कॉर्टिकल वेसिकल्स के पास भी अपना बेटा रिजर्वॉयर होता है कैल्शियम आयन का, तो दोनों को ही ये एक्टिवेट कर देगा IP3, जिससे कि दोनों से ही क्या होंगे, कैल्शियम चैनल्स ओपन हो जाएंगे दोनों के और कैल्शियम रिलीज होगा। और आपको पता है कैल्शियम रिलीज जब होगा तो फर्दर जो प्रोसेस है आगे का फर्टिलाइजेशन का, फ्यूजन का न्यूक्लियाई में, उसकी हमें, उसमें हमें किसकी ज़रूरत होती है, इसी कैल्शियम की ज़रूरत होती है। ठीक है, अब डैग क्या करेगा, डैग भी इनडायरेक्टली यही करेगा, कैल्शियम आयन इंक्रीज करेगा। डैग जो बेटा मेनली रिस्पॉन्सिबल होता है, डैग किस लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, ये क्या करता है आपका एल्केलिनिटी बढ़ाता है। नेचर कैसा बना, बना देता है उसका, एल्केलाइन बना देता है, जिससे कि फ्यूजन अच्छे से पॉसिबल हो। हाँ बेटा, सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम, वेरी गुड। हाँ, तो कैल्शियम रिलीज हो गया, एल्केलाइन हो गया नेचर। अब जब दोनों काम हो गए, एल्केलाइन भी हो गया और साथ में क्या हो गया आपका, आ, कैल्शियम भी रिलीज हो गया। अब दोनों की वजह से क्या होगा, दोनों की वजह से क्या होगा आपका फ्यूजन स्टार्ट होगा, फ्यूजन होगा और साथ में क्या होगा आपका, ये हो गया एक्टिवेशन, हमने यहाँ तक पढ़ लिया। IP3 का हमें रोल पता लग गया, क्या कर रहा है यहाँ पे, कैल्शियम चैनल ओपन कर दिए इसने, कैल्शियम रिलीज करवा दिया। डैग का हमें पता लग गया, डैग ने क्या किया, डैग ने अपना काम कर दिया, एल्कलाइन नेचर बढ़ा दिया, जिसकी वजह से अब फर्दर प्रोसेस आगे कंटिन्यू हो सकता है। बेटा ये क्या करते हैं, जो आपके मैप काइनेज हैं उन्हें इनएक्टिवेट कर देते हैं, जिससे कि फर्दर जो डिवीजन है रिजम्पशन हो जाता है मियोसिस का। क्या करते हैं ये, इनएक्टिवेट कर देते हैं किसे, मैप काइनेज को। ठीक है, और ये इसकी वजह से क्या होगा, रिजम्पशन ऑफ मियोसिस, जो आगे फर्दर के प्रोसेस हैं वो रिज्यूम हो जाएंगे।
ठीक है, हमने यहां तक पढ़ लिया। क्या इतना समझ में आया सबको? बोलो। मैम डैग की ऐसी क्या प्रॉपर्टी है जो एल्कलाइन नेचर बढ़ गया? बेटा ये एक्चुअली क्या करता है आपका hydrogen ion, hydrogen potassium channels जो होते हैं उन्हें ओपन करवाता है, जिसकी वजह से क्या होगा बेटा, जिसकी वजह से क्या होगा, हाइड्रोजन आयन बाहर बाहर निकल जाएंगे, इफ्लक्स होगा, इफ्लक्स का मतलब बेटा बाहर चले जाएंगे एंड पोटेशियम आयन अंदर एंटर कर जाएंगे। क्या आपको पता है कि हाइड्रोजन आयन क्या करते हैं? स्टोमेटा ओपनिंग। बेटा स्टोमेटा ओपनिंग कहां से आ गई? स्टोमेटा ओपनिंग कहां से आ गई बेटा? एच लो तो pH high, got it ma'am, okay very good. Hydrogen ion क्या करता है हमें पता है, एसिडिटी बढ़ाता है। अब जब हाइड्रोजन आयन कम हो गया तो उसकी वजह से क्या हुआ, उसकी वजह से क्या हुआ, हाइड्रोजन आयन बाहर निकल गए तो एल्कलिनिटी बढ़ गई। गुड आफ्टरनून बेटा, इतना लेट, इतना लेट कैसे? चलो, तो आपको ये सब समझ में आया कैसे IP3 ने कैल्शियम आयन इंक्रीज किया है, कैसे डैग ने इनडायरेक्टली कैल्शियम आयन भी रिलीज करवाया और साथ में क्या करा है, मैप काइनेज को इनएक्टिवेट करके मियोसिस स्टार्ट कर दिया, जिसकी वजह से जो फर्दर आपके फर्टिलाइजेशन कंटिन्यू हो जाएगा। ठीक है, जिसकी वजह से क्या होगा, आगे का जो फर्टिलाइजेशन प्रोसेस है वो हमारा कंटिन्यू हो जाएगा। ठीक है बेटा, ऑल क्लियर? सबको क्लियर है? तो हम एक बार इसका समरी बता देती हूँ। हाँ बेटा, हाँ साधना, हाँ, तो मैं एक बार आपको पूरे की समरी बता देती हूँ कि अब तक क्या क्या हुआ, क्योंकि आपने जो सब कुछ पढ़ा है वो बहुत नया है, जो कि आपको जल्दी से याद नहीं हुआ होगा। कभी हम कहीं टॉपिक पे पहुंच जाते हैं, कभी किसी पे पहुंच जाते हैं, है कि नहीं? मेरे को भी नहीं हुआ था जब मैं अपने टाइम में पढ़ती थी। तो अब हम एक बार इसका कर देते हैं ब्रीफ, एक समरी बता देती हूँ आपको, जिससे कि आपको सब कुछ बहुत इजी लगे। हमने क्या पढ़ा बेटा, सबसे पहले हमने क्या पढ़ा, स्पेसिफिसिटी के बारे में।
स्पेसिफिसिटी के बारे में पढ़ा, जिसमें स्पेसिफिसिटी के केस में क्या हुआ, हमने स्पेसिफिक रिकॉग्निशन मॉलिक्यूल्स के बारे में पढ़ा। वो कौन से मॉलिक्यूल्स हैं? सैप, स्पर्म एक्टिवेटिंग पेप्टाइड, और उस प्रोटीन का नाम क्या है? रिसेक्ट। क्या नाम है बेटा? रिसेक्ट। क्या करवाता है? जैसे ही एग ने रिसेक्ट रिलीज किया ज्यादा अमाउंट में तो स्पर्म को पता लग जाएगा। अब स्पर्म क्या है, उसकी तरफ जिधर रिसेक्ट आपका रिलीज हुआ है, जहां से रिलीज हो रहा है वहां से क्या होगा, वहां से ये उसकी तरफ मूव करेगा, एग की तरफ मूव करेगा। तो एग की तरफ मूव करने के लिए ये रिसेक्ट प्रोटीन ही होता है जो कि जिसकी वजह से मोटिलिटी भी इंक्रीज हो रही है। ए भगवान, जिसकी वजह से आपकी मोटिलिटी भी इंक्रीज हो रही है। बेटा just a minute, just a minute. हाँ जी, तो आगे को, आ, कोई नहीं, मैं आपको दिख नहीं रही हूँ लेकिन आप समझ तो सकते हैं। केमिस्ट्री के सेशन में भी परेशान किया था बेटा, अब भी परेशान कर रही है ये, कोई नहीं। हाँ तो क्या है यहाँ पे, ओ शिट, हाँ बेटा बहुत इलेक्ट्रिसिटी जाती है यहाँ भी, बीच बीच में बहुत परेशान करती है। वैसे ऑलमोस्ट हमारा लेक्चर ख़त्म हो चुका है, वैसे हम सब कुछ पढ़ चुके हैं, बस एक बार समरी करनी बाकी है, वो करके ख़त्म करते हैं। हेलो सर, लाइट चली गई है स्टूडियो नाइन में, जल्दी बेटा जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा लाइक्स आने चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो जिससे कि व्यूज़ भी बढ़े और लाइक्स भी बढ़े। ओके बेटा, यदि आप सबको पसंद आया है, लेक्चर अच्छा लगा है, तो पाँच दिन लगातार कॉन्टिन्यूड लेक्चर है, उसमें डेली आपको ज्वाइन करना है।
शिट। चलो तो हम ऐसे ही कर लेते हैं, अभी इसे स्टार्ट होने में टाइम लगेगा, ऐसे ही कर लें समरी। <laughs> अरे बेटा पांच आईडी की जरूरत नहीं है, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो और कुछ नहीं। ओके हाँ, तो हम समरी बता कर रहे थे, बंद कर दूँ? हाँ हो गया ऑलमोस्ट। चलो बेटा बाय बाय, नेक्स्ट लेक्चर में एक बार मैं आपको समरी बता दूंगी इसकी, ठीक है? कल भी इसी टाइम पे मिलते हैं। Good bye.